नमस्कार। प्रस्तुत है रीजनिंग अर्थात मेंटल एबिलिटी अर्थात baudhikyogyata सीरीज का यह पार्ट छह वीडियो। इसमें जो हमने प्रश्न लिया है वह यह है, निम्न शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार सजाएँ। Arrange the given words according to the English dictionary. इस तरह के प्रश्नों में आ, चार या पाँच शब्द दिए होते हैं जिन्हें हमें इस तरह से सजाना होता है जिस तरह से वो इंग्लिश के डिक्शनरी में होते हैं। अर्थात आ, कौन सबसे पहले आता है, उसके बाद कौन आता है, उसके बाद कौन आता है, उसके बाद कौन आता है। डिक्शनरी में आ, कौन पहले आता है। तो आइए देखते हैं प्रश्न संख्या एक। यह है एक नंबर में सीनरी, स्कूल, स्कॉलर, साइंटिस्ट, और यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, अर्थात किस तरह से इसे सजाया जाएगा डिक्शनरी में। तो आइए देखें कि इस, इस तरह के प्रश्नों को किस तरह से हल करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं पहला जो अक्षर है वो है एस। यहाँ भी एस है, यहाँ भी एस है, यहाँ भी एस है। चलिए इसे काट देते हैं, ये हो गया। अब सेकंड देखते हैं, यहाँ भी सी है, सेकंड में भी सी है, थर्ड में भी सी है, फोर्थ में भी सी है। इसे भी हम काट देते हैं। देखिए इस ट्रिक को आप ध्यान से देखिए, अगर इस ट्रिक को अपना अपनाएँगे तो देखेंगे निश्चित रूप से आपका जो हल है बहुत जल्दी होगा और सही होगा। चलिए अब नेक्स्ट लेटर को देखते हैं। यहाँ ई है, यहाँ एच है, यहाँ एच है, यहाँ आई है। तो ई, एच और आई में पहले कौन आता है? निश्चित रूप से ई आता है। तो ये, ये वर्ड हमारा एक नंबर पर हो गया। अब बच गया यहाँ एच, एच, आई। तो एच और आई में निश्चित रूप से एच पहले होता है। तो ये जो दूसरा और ये तीसरा है, यही दो दूसरा और तीसरा होगा, है ना। तो कौन दूसरा होगा, कौन तीसरा, अब इन दोनों में निर्णय करेंगे। तो यहाँ भी एच है, यहाँ भी एच है, ये इसे भी काट देते हैं। चलिए अब यहाँ भी ओ है और यहाँ भी ओ है, इसे भी काट दीजिए। अब जो नेक्स्ट अक्षर या लेटर है वो है यहाँ ओ, यहाँ एल। तो एल पहले आता है, तो ये हो गया हमारा दूसरा वर्ड और ये तीसरा। अब ये जो बच गया निश्चित रूप से ये चौथा होगा। तो ये हमारा हो गया आ, ये पहला वाला एक नंबर पर, ये तीसरा वाला दो नंबर पर, दूसरा वाला तीन नंबर पर और चौथा वाला चार नंबर पर। तो यहाँ देखते हैं कि कौन इस तरह से है। तो यहाँ देखिए एक, तीन, दो, चार, है ना? तो ये पहला ऑप्शन हमारा सही है। इसी तरह से हम प्रश्नों को हल करेंगे, सारे प्रश्नों को। अब ये प्रश्न संख्या दो देखिए, ठीक उसी वही तरीका हम अपनाएँगे, वही मेथड। यहाँ भी हम देख रहे हैं सारे में सी है, चलिए सी को हम हटा देते हैं, ये सी हट गया। अब इसके बाद सारे में ई है, इसे भी हटा देते हैं। देखिए कितना जल्दी आपका हो जाएगा इस ट्रिक को अपनाने के बाद। इसके बाद है यहाँ एन है, यहाँ एन है, यहाँ एन है और यहाँ आर है। तो एन और आर में पहले क्या आता है? M N O P Q R, N पहले आता है, है ना? तो ये पहला, दूसरा और तीसरा, है ना? इसमें से अभी हमको तय करना है कि पहला, दूसरा, तीसरा। तो ये तो निश्चित रूप से चौथे नंबर पर आएगा। तो अब इसमें देखते हैं इन तीनों में ये एन हमने हटा दिया, एन हटा दिया, एन हटा दिया। अब यहाँ बच गया टी, यहाँ भी टी, यहाँ एस। तो एस और टी में तो एस पहले आता है, तो ये तो हमारा हो गया एक नंबर पर। अब यहाँ भी टी है, यहाँ भी टी है, हटाइए इसे भी, यह हटा दिया। इसके बाद यहाँ आर है, यहाँ ई है, तो ये हो गया दूसरे नंबर पर और ये हो गया तीसरे नंबर पर। ये हमारा हो गया। तो यहाँ तीसरा नंबर पहले में है, कहाँ पर है? ये तीसरा नंबर पहले पर है, यहाँ भी। उसके बाद दो नंबर है ये वाला, उसके बाद ये एक और ये चार, तो ये हमारा आंसर हो गया। अब तीसरा नंबर देखिए, बस वही तरीका हम अपनाएँगे। ये सी, ये सी सारे में है इसलिए हटा दे रहे हैं, हो गया। इसके बाद है ए है, यहाँ ओ है, यहाँ ए है, यहाँ ओ है। तो ये पहला और तीसरा दोनों में ए है, ये पहले आएगा ओ से, तो इन दोनों में अब हम देखेंगे। तो इन दोनों में हम ए हटा दिए, ए हटा दिए, तो यहाँ पर आर है, यहाँ पर यू है, तो ये हो गया पहला, ये हो गया दूसरा। अब ये दूसरा और चौथा में कोई तीसरा होगा, कोई चौथा होगा। तो यहाँ ओ है, यहाँ ओ है, इसे हटाइए। यहाँ एल है और यहाँ वी है, तो एल पहले होता है, तो ये हो गया तीन, ये हो गया चार। देख रहे हैं ये ट्रिक अपनाने से कितना जल्दी बनता जा रहा है आपका। तो ये है एक और ये दो, कौन सा है हमारा? एक, दो, आ, ये ये एक नंबर पर है, इसके बाद ये तीन है, ये तीन है, दो और ये चार, ये वाला हमारा सही है, है ना। फिर से देख लीजिए, ये एक सबसे पहले है, उसके बाद तीन है, आ, उसके बाद दो है और उसके बाद ये चार है, ये हो गया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, बस वही ट्रिक अपनाते चलेंगे। T T T T H T H सभी में है, तो ये T H T H T H T H हटा दिए। उसके बाद ई है, ई है, ई है, ई है, चलिए ये भी हटा दे रहे हैं, ये ई, ये ई, ये ई, ये ई हट गया। उसके बाद आर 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 ये भी सब में है, इसको भी हटाइए, ये आर, ये आर, ये आर, ये आर। अब एम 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 फिर से है, देखिए तीनों में, चारों में एम है, इसे भी हटाइए, एम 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 एम। अब देखिए ये दूसरे वाले में अब इसके बाद कुछ नहीं है, तो ये हो गया पहला नंबर, है ना। अब बाकी तीनों को देखते हैं, यहाँ ओ है, यहाँ ए है, यहाँ ओ है, ये तो दूसरा नंबर आ गया है हमारा। अब इन दोनों में देखेंगे तीसरा और चौथा, ये ओ हटा दीजिए, ये ओ हटा दीजिए। अब यहाँ एम है यानी ये, और यहाँ एस है, तो ये तीन नंबर हो गया और ये चार नंबर हो गया। तो पहला में कौन सा है, दो, आ, दो, उसके बाद तीन, उसके बाद एक, उसके बाद चार, ये हमारा आंसर हो गया पहला ऑप्शन। और ये बता दें कि ये जो प्रश्न है, आप यहाँ पर देखिए हमने लिख दिया है सी एम एम एस 2024। तो अभी तक जितना, जितने प्रश्नों को आपने देखा एक से चार, ये सभी मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति 2024 के प्रश्न हैं। आ, ये पांचवा प्रश्न भी मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति 24 का ही प्रश्न है। चलिए इसमें, इसमें तो थोड़ा आसान है, देखिए यहाँ एस, यहाँ पी, यहाँ ई, यहाँ पी, तो एस पी और ई में तो ई पहले आता है, तो ये एक नंबर हो गया। उसके बाद ये पी आएगा, है ना, तो इन दोनों को देखते हैं, तो इन दोनों का हम पी हटा देते हैं, पी हटा दिए। उसके बाद यहाँ ए है और यहाँ ई है, तो ये दो हो गया, ये तीन हो गया और ये जो बच गया ये चार हो गया। तो यहाँ पर कौन सा है, तीन, तीसरा और ये चौथा, उसके बाद दूसरा और पहला, ये ये आंसर है। चलिए अब इसके बाद देखिए प्रश्न संख्या छह, बस सेम प्रोसेस हम अपनाते चलेंगे और देखिए कितनी तेजी से हमारा क्वेश्चन सॉल्व होते जाएगा। ये ए सभी में है, हटा दे रहे हैं।
यहाँ यू भी सभी में है, इसे भी हटा दे, यू यू. अब टी, यहाँ पर टी है, यहाँ जी है, यहाँ एन है और यहाँ टी है। तो टी जी एन में पहले कौन आएगा? जी आएगा, तो ये पहला नंबर हो गया। अब इसके बाद यहाँ बचा हुआ है टी एन और टी, तो इसके बाद एन और टी में पहले कौन आएगा? एन आएगा, तो ये हो गया दूसरा। अब इसमें और इसमें हम देखेंगे कि तीसरा कौन होगा, चौथा कौन होगा। तो ये टी और ये टी हटा दीजिए, फिर यहाँ ओ है, ये ओ और ये ओ हटा दीजिए। अब यहाँ बचा एम और यहाँ पी, तो एम और पी में एम पहले आता है, तो ये हो गया तीन और ये हो गया चार। तो देखिए कौन सा हमारा ऑप्शन है, सही है, आ, दो तीन एक चार, ये वाला हमारा ऑप्शन सही है, तीसरा वाला ऑप्शन। प्रश्न संख्या सात देखिए, यहां भी सबसे पहले एफ है और एफ है, ए और एफ है पहले, तो ये ए, ए और एफ हमने हटा दिया। अब इसके बाद क्या बच रहा है, यहाँ आर, यहाँ टी, यहाँ एफ, यहाँ एफ। तो आर, टी और एफ में एफ पहले आएगा, तो इन दोनों को देख रहे हैं कि पहले कौन है, तो इसका भी एफ और इसका भी एफ हटा दिए। इसके बाद ये ए आ रहा है, ये ई आ रहा है, यहाँ हमको मिल गया पहला और दूसरा, ये पहला और ये दूसरा, यानी डिक्शनरी में ये पहले आएगा और ये बाद में आएगा। अब इन दोनों को देखते हैं, यहाँ आर है और यहाँ टी है, तो ये आर पहले आता है डिक्शनरी में, तो ये तीन और ये चार। तो यहां पर देख रहे हैं कौन है, ये तीन चार एक दो, ये ऑप्शन नंबर टू हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर एट, चलिए यहां भी सबसे सभी में पहले में बी है, तो इसे हटा दीजिए, बी बी बी। अब उसके बाद यहाँ ए, यहाँ ए, यहाँ ए, सब में ए है, इसे भी हटाइए। क्यों हटा रहे हैं? क्योंकि सभी में सेम है। अब इसके बाद यहाँ के है, यहाँ एल है, यहाँ एल है, यहाँ सी, तो एल के और सी में सी पहले आता है, तो ये एक नंबर पर होगा। अब एल, यहाँ एल और यहाँ के, तो एल और के में तो के पहले आता है, आई जे के एल है ना, के पहले आता है, तो ये दो नंबर हो गया। अब इसमें और इसमें देखना है कि तीन नंबर और चार नंबर कौन है, तो यहाँ भी डबल एल है, यहाँ भी डबल एल है, इसको हटा दीजिए दोनों एल को, क्योंकि दोनों में है। यहाँ ई है, यहाँ ओ है, तो ओ और ई में ई पहले आता है, तो ये हो गया तीन और ये हो गया चार।
तो ये चार एक, दो, तीन, हाँ ये ऑप्शन नंबर टू हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, यहाँ भी हम देख रहे हैं सभी में पहले बी है तो हम बी को काट दे रहे हैं। इसके बाद है यहाँ ओ, यहाँ आर, यहाँ आर, यहाँ ओ। तो आर और ओ में ओ आ, कौन पहले आता है? O P Q R, O पहले आता है। तो पहला और चौथा में हम डिसाइड करेंगे कि कौन पहले आएगा। तो दोनों का ओ हटा दे रहे हैं। चलिए, यहाँ ए है और यहाँ टी है, तो ये हो गया एक नंबर, ये हो गया दो नंबर। अब ये जो दूसरा और तीसरा है इसमें हमको तय करना है तीसरा और चौथा। तो यहाँ भी आर है, यहाँ भी आर है, इसे हम काट दे रहे हैं। यहाँ ए है और यहाँ ई है, तो ये हो गया तीन नंबर और ये हो गया चार नंबर। तो यहाँ पर कौन सा होगा? एक, चार, तीन, दो। हाँ, चौथा ऑप्शन हमारा सही है। अब इस वीडियो का आ, अंतिम प्रश्न आ, थोड़ा सा आगे पीछे आपका स्क्रीन में नहीं आ पा रहा है। हाँ, ध्यान से देखिए अब। यहाँ पहला है बॉटल, बोथ, बॉर्डर, ब्लैंकेट। तो सभी में बी है, बी हटा दे रहे हैं। चलिए ऐसे ऐसे करते हैं। हाँ, सभी में बी है तो बी को अब हम हटा दे रहे हैं। अब इसके बाद यहाँ ओ है, यहाँ ओ है, यहाँ ओ है, यहाँ एल है। तो तो एल और ओ में पहले कौन आता है? एल आता है। तो ये तो हमारा क्लियर हो गया। अब इन तीनों में देखना है आ, कौन दो दूसरे नंबर होगा, कौन तीसरे और कौन चौथे। तो इन तीनों में सेकंड लेटर जो है ओ है, इसे काट देते हैं, हटा देते हैं, इसे हटा दिए। अब यहाँ टी, यहाँ टी, यहाँ आर, तो टी और आर में तो आर पहले आएगा, तो ये हो गया दो। अब इन दोनों में डिसाइड करना है कि कौन तीसरा और कौन चौथा होगा। तो यहाँ भी टी है, यहाँ भी टी है, हटा दिए। अब नेक्स्ट जो लेटर आ रहा है, यहाँ टी आ रहा है, यहाँ एच आ रहा है, एच पहले आ रहा है, तो ये तीन हो गया और ये आ, चार हो गया। तो ये इस तरह से हमारा हो जा रहा है आ, फोर थ्री टू और वन। तो जो हमारा ऑप्शन है उसको देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है। Four three two one, four four three two one, ये हमारा ऑप्शन सही है। तो आपने देखा कि ये जो डिक्शनरी वाले सवाल हैं किस तरह से बहुत तेजी से बनाए जा सकते हैं, बहुत आसान होते हैं। बस अगर आप ट्रिक अपना लें और इस ट्रिक से आप बनाएँगे तो देखेंगे ये बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल तेजी से बनेगा। अभी तक जिन्होंने भी हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जरूर सब्सक्राइब कर लें। और ये जो प्रश्न मैं दे रहा हूँ इस सीरीज में, ये सिर्फ एनएमएस सीएमएस के लिए ही नहीं, बल्कि उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है जिसमें कि मेंटल एबिलिटी अर्थात रीजनिंग से प्रश्न पूछे जाते हैं। धन्यवाद।